नमस्कार दोस्तों, tech net India YouTube channel में आपका स्वागत है। आज हम जानेंगे कि कंप्यूटर में VLC media player कैसे डाउनलोड करें। VLC एक मुफ्त और ओपन सोर्स मीडिया प्लेयर है जो लगभग सभी तरह के वीडियो और ऑडियो फॉर्मेट्स को सपोर्ट करता है। चलिए शुरू करते हैं। VLC वेबसाइट पर जाएं। सबसे पहले अपने ब्राउज़र में VLC की ऑफिशियल वेबसाइट खोलें। आप Google पर VLC media player download search करके आसानी से वेबसाइट तक पहुंच सकते हैं। वेबसाइट खुलने के बाद आपको डाउनलोड बटन मिलेगा। अपने ऑपरेटिंग सिस्टम का चयन करें। डाउनलोड बटन पर क्लिक करने के बाद आपको अपने कंप्यूटर के ऑपरेटिंग सिस्टम जैसे Windows, macOS, Linux का चयन करना होगा। अपने ऑपरेटिंग सिस्टम का चयन करें और डाउनलोड बटन पर फिर से क्लिक करें। इंस्टॉलर डाउनलोड करें। डाउनलोड शुरू हो जाएगा। इंस्टॉलर डाउनलोड होने में कुछ समय लग सकता है। डाउनलोड पूरा होने के बाद इंस्टॉलर फाइल पर डबल क्लिक करें। इंस्टॉलेशन प्रक्रिया। इंस्टॉलेशन विजार्ड खुल जाएगा। ऑन स्क्रीन निर्देशों का पालन करें। अधिकतर मामलों में आपको बस नेक्स्ट बटन पर क्लिक करते रहना होगा। आप इंस्टॉलेशन के दौरान अपनी पसंद के अनुसार कुछ सेटिंग्स भी बदल सकते हैं। इंस्टॉलेशन पूरा होने के बाद फिनिश बटन पर क्लिक करें। VLC का उपयोग। अब आप VLC media player को अपने डेस्कटॉप पर या स्टार्ट मेन्यू में पा सकते हैं। VLC को खोलें और अपनी पसंदीदा मीडिया फाइलें चलाएं। अतिरिक्त टिप्स। विज्ञापनों से सावधान रहें। कभी-कभी कुछ वेबसाइटों पर VLC download करते समय विज्ञापन आ सकते हैं, इसलिए हमेशा आधिकारिक VLC वेबसाइट से डाउनलोड करें। अन्य भाषाओं में यदि आप अंग्रेजी के अलावा किसी अन्य भाषा में इंस्टॉल करना चाहते हैं तो इंस्टॉलेशन के दौरान भाषा का चयन करें। पोर्टेबल वर्जन। यदि आप VLC को अपने USB drive पर इंस्टॉल करना चाहते हैं तो पोर्टेबल वर्जन डाउनलोड करें। निष्कर्ष। तो दोस्तों, इस तरह आप आसानी से अपने कंप्यूटर में VLC media player download और इंस्टॉल कर सकते हैं। VLC एक बेहद उपयोगी टूल है जो आपको विभिन्न प्रकार की मीडिया फाइलें चलाने की अनुमति देता है। यह वीडियो आपको पसंद आया तो इसे लाइक और शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करो। धन्यवाद।